हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पुष्पलता। आज मैं आपके साथ सूप की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। इसे हम maggi नूडल से बनाएंगे। इस सूप में हम डालेंगे ढेर सारी सब्जियां और पनीर, जिसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इस सूप को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है और उसमें डाल दिया है एक छोटा चम्मच बटर। बटर के साथ साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच तेल। दोनों चीज़ों को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल जब हमारा हल्का सा गर्म हो जाएगा तब इसमें सबसे पहले हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है और उसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है। पनीर को हम अच्छे से क्रिस्पी होने तक और सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। पनीर को यहाँ पर मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है और इसका कलर भी सुनहरा हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। उसी पैन में हम थोड़ा सा तेल फिर से डाल देंगे। अब सबसे पहले हम पैन में डाल देंगे 2 लहसुन बारीक कटे हुए। लहसुन को हम पहले हल्का सा सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे 2 कटी हुई हरी मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज और 2 बारीक कटी हुई गाजर। गाजर और प्याज को हम हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक और सॉफ्ट होने तक मीडियम आंच पर पका लेंगे। थोड़ी देर के लिए मैंने प्याज और गाजर को पका लिया है, दोनों ही नरम हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा प्याज यानी कि स्प्रिंग ओनियन, ये लगभग 2 बड़े चम्मच है। एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और थोड़े से यहाँ पर मैंने उबले हुए मटर लिए हैं, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। 2 से 3 मिनट के लिए सारी चीज़ों को हम पहले अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे 3 टमाटर, जिसको कि मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। टमाटर डालने के बाद सारी चीज़ों को एक बार फिर से हम अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसको हम ढक देंगे। ढककर लगभग 1 से 2 मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे कि जो हमारे टमाटर है वो थोड़े से नरम हो जाएं। थोड़ी देर बाद इसको हम चेक करेंगे, टमाटर जो है वो हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। सारे मसाले डालने के बाद इसको हम फिर से 1 से 2 मिनट के लिए धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले जो हैं वो अच्छे से पक जाएं।
सारे मसालों को अच्छे से पकाने के बाद अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी यहाँ पर मैंने 3 और आधा कप यानी कि 3.5 कप पानी डाला है। क्योंकि हम इसका सूप बना रहे हैं इसलिए जो नॉर्मल maggi बनाते हैं उससे हमें इसमें पानी की मात्रा डबल रखनी है। पानी डालने के बाद इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पर मैंने 1 छोटा चम्मच नमक डाला है। अब इसके बाद हम इसमें 1 पैकेट maggi noodles ऐड करेंगे और साथ ही साथ maggi में जो मसाला आता है वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए पकने देंगे। हमारा सूप जो है वो लगभग बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो पनीर हमने फ्राई करके रखा था उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। पनीर डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग 1 से 2 मिनट के लिए फिर से पकने देंगे। हमारा maggi masala noodles soup बनकर तैयार है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। इस गर्मा गर्म सूप को आप एंजॉय करें और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you for watching.